जी हाँ, आप देख रहे हो रोहिलॉजी और on the occasion of World Environment Day हमारे एनवायरनमेंट मिनिस्टर ने श्री प्रकाश जावड़ेकर ने एक नए स्कीम को लॉन्च किया है। और ये स्कीम कौन सा है आप देख रहे हैं, ये है NAGAR VAN SCHEME। जानेंगे इसके बारे में कंप्लीट डिटेल में देखेंगे। और अगर आप इस चैनल पे नए हैं और आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले। This is brief introduction about me. आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, मेरा आईडी है रोहित कुमार बी आई यू के नाम से। अगर आपको किसी भी वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप रोहिलॉजी को ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम पे, और आप अपने अपडेट्स के लिए मुझे फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं। चलिए ये देखिए पीआईबी का न्यूज़ है और 5 जून को गवर्नमेंट ने इस स्कीम को लॉन्च किया है। इसके तहत क्या होगा कि 200 ऐसे नगर वन होंगे across the country in the next 5 year, उनको डेवलप किया जाएगा। इस स्कीम के तहत क्या है उसके बारे में जानते हैं। देखिए सबसे पहले हम ये जानें कि हमारे, अ, इन्वायरमेंट मिनिस्टर कौन है, श्री प्रकाश जावड़ेकर। ये देख रहे हैं, उन्होंने ट्वीट करके ये चीज़ लोगों को भी बताया है और उन्होंने कहा है कि जो भी काम होगा फॉर नेचर के लिए होगा। तो why news with biodiversity the theme of the World Environment Day. इस बार जो WORLD ENVIRONMENT DAY था उस, उसका थीम क्या था? Biodiversity. The Ministry of Environment Forest and Climate Change has launched Nagar Van scheme. इस दिन इस स्कीम को लॉन्च किया गया है। इसके बारे में अब जानते हैं ये, ये स्कीम जो है किस चीज़ पे इंफेसाइज करेगी। ये अर्बन फॉरेस्ट पे इंफेसाइज करेगी, मतलब अर्बन एरियाज में फॉरेस्ट्री का डेवलपमेंट हो, फॉरेस्ट का डेवलपमेंट हो, उस पे इंफेसाइज करेगी। और इस स्कीम के तहत 200 अर्बन फॉरेस्ट तैयार किए जाएँगे। कितने साल में? आने वाले आ-, आगामी 5 सालों में। तो इसका नाम क्या रखा गया है? NAGAR VAN SCHEME। और ये स्कीम जो है वो किससे मोटिवेट होके, मतलब किसको रोल मॉडल में लिया गया है, तो ये भी जानेंगे। चलिए देखिए, warje अर्बन forest Pune में एक इस तरह का ही स्कीम लॉन्च किया गया था करीब 2017 में। तो पिछले 2 सालों में बहुत सारे इसमें काम हुए हैं और उसी के आधार पे ये सारा कुछ किया जा रहा है। तो चलिए इसको जानते हैं। Warje urban forest in Pune has been showcased, it can become a role model. मैंने पहले ही बोला कि उसको रोल मॉडल मानकर ये अर्बन वन स्कीम लॉन्च किया गया है।
जिसको बोलते हैं NAGAR VAN SCHEME. देखिए इंग्लिश में अगर बोलेंगे तो अर्बन वन स्कीम है और हिंदी में NAGAR VAN SCHEME है, तो इसे कंफ्यूज नहीं होना है। तो ये जो स्कीम है warje अर्बन पुणे में, ये किस नदी के किनारे है? ये मुथा रिवर के नीचे है, जो कैचमेंट एरिया उसका पूरा आता है उसमें ये सारा काम हो रहा था। जो वेस्टर्न हिल्स आता है इसका कैचमेंट एरिया। तो वहाँ पे क्या है कि उसका जो सॉइल है वो फर्टाइल सॉइल है और सफिशिएंट वाटर भी है, क्योंकि मुथा रिवर के कैचमेंट एरिया में आ जाता है। तो उस, अ, इम-, मतलब उस फो-, अ, तो उस प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट होने में बहुत ज़्यादा हेल्प हुआ। ये कौन सा प्रोजेक्ट था? warje अर्बन फॉरेस्ट। उसके बाद आगे देखते हैं, the union government took a significant and ambitious step to increase the green cover on barren lands. देखिए वहाँ का जो लैंड था ऑलमोस्ट ऐसा है कि, अ, शायद 40 एकड़ के आसपास लैंड है, I am not sure about that, but यही आसपास है। तो उतने को इन्होंने फॉरेस्ट में कन्वर्ट किया है द प्रोजेक्ट अर्बन फॉरेस्ट के तहत, जिसको स्टार्ट किया गया था, दो लोगों ने मिलकर स्टार्ट किया था। एक तो वहाँ का जो महाराष्ट्र का फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है, गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र का, और ministry of environment forest and climate change, ये दोनों मिलकर इस चीज़ को स्टार्ट किए थे और उसी को रोल मॉडल लेकर इसको स्टार्ट किया गया है NAGAR VAN SCHEME को। It was totally barren and used as a dump yard by the residents in the vicinity. वहाँ पे पूरा डंप फेंक दिया जाता था, कचड़े फेंक दिए जाते थे, फिर उसको इसमें डेवलप किया गया और बहुत फायदे भी हुए। Stressing on the need for creating a balance between the development and environment conservation, मतलब डेवलपमेंट भी हो और एनवायरनमेंट का कंजर्वेशन भी हो, ये दोनों के बीच बैलेंस बना रहे, इसलिए ऐसा काम किया गया। Big corporates extended their support, और उन्होंने सपोर्ट भी किया, जो वहाँ के बड़े-बड़े कॉरपोरेट्स हैं, जो बिजनेसमैन हैं, जहाँ पे बिजनेस चल रहा है, उन लोगों ने भी इस चीज़ को बहुत सपोर्ट किया। Public private partnership as seen in Warje is one of its best example. देखिए ये इंपॉर्टेंट है, देश में बहुत सारा काम जो है वो पीपीई पे चल रहा है, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पे चल रहा है, और उसका एक सबसे अच्छा एग्जाम्पल ये है। A number of residents have planted and adopted trees in memory of their loved ones at Smriti Van in Warje. देखिए कितना इंपॉर्टेंट बात है कि इस तरह का अगर स्कीम चल रहा है, अ, सिटीज़ में, तो लोग क्या कर रहे हैं कि कुछ प्लांट्स को अडॉप्ट भी कर रहे हैं अपनी मेमोरीज को डेवलप करने के लिए, या किसी के नाम से रख दिया कि हाँ हम उनके नाम से ये चीज़ को अडॉप्ट कर रहे हैं और इसका मेंटेनेंस करेंगे, जैसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज वगैरह में होता है।
उसके बारे में आगे कंटिन्यू करते हैं। Total of 9500 trees were planted. CSIR initiatives था बिटवीन 2015 एंड 17। आगे मैंने 2017 बोला, मगर 15 से लेके 17 तक ये काम हुआ। The neglected lands has now been transformed into an area of rich biodiversity. देखिए कितना इंपॉर्टेंट है, और ये स्कीम आप सोच सकते हैं कि हमारे एनवायरमेंटल बैलेंस के लिए कितना इंपॉर्टेंट है कि नेग्लेक्टेड लैंड अब रिच बायोडाइवर्सिटी में कन्वर्ट हो चुका है, जिसमें various species of plants, birds, butterflies, reptiles and animals अब हैं। The project also helps in absorbing approximately one lakh twenty nine thousand K G carbon dioxide. ये देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको ऑलमोस्ट नोट ही कर लेना चाहिए कि approximately one lakh twenty nine thousand K G of carbon dioxide और प्रोड्यूस क्या कर रहा है, ऑक्सीजन कितना प्रोड्यूस कर रहा है। देखिए इतना कार्बन डाइऑक्साइड को वो खा ले रहा है, खा ही रहा है, मतलब एब्जॉर्ब कर रहा है, खा जा रहा है, और उत्पन्न कितना कर रहा है, प्रोड्यूस कितना कर रहा है, five lakh sixty two thousand K G of oxygen per year. तो आप सोच सकते हैं कि ये कितना इंपॉर्टेंस रखता है, इसलिए इसको फिर से रीस्टार्ट किया गया है। मतलब इसी के तर्ज पे पूरे देश में NAGAR VAN SCHEME को लॉन्च किया गया है। Undoubtedly project urban forest is helping in maintaining the ecological balance, serving both environmental and social development goals. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था जो आपको जानना ही चाहिए था, और ये स्कीम भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। इवन आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो इससे रिलेटेड क्वेश्चंस तो आना ही है इन्वायरमेंटल इश्यूज में। उसके बाद आगे देखते हैं इंपॉर्टेंस ऑफ अर्बन फॉरेस्ट की अर्बन फॉरेस्ट का इंपॉर्टेंस क्या है। Urban forest play an important role in the ecology of human habitats in many ways. They offer many benefits like impacting climate and economy while providing shelters to wildlife. Wildlife को शेल्टर भी प्रोवाइड करवा रहा है और recreational area for city dwellers. उसके बाद आगे देखते हैं तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम इसके बारे में क्या बोलता है, ये जो प्रोजेक्ट है अर्बन फॉरेस्ट इसके बारे में क्या बोलता है, वो बोलते हैं कि cities that have more trees are less noisy. वैसे सिटीज़ जिनके पास ज़्यादा ट्रीज हैं वे लेस नॉइजी होते हैं और पॉल्यूशन भी कम क्रिएट करते हैं, पॉल्यूशन लेवल भी उनका लो है।
A fully grown trees can annually absorb up to 150 kgs of carbon dioxide. ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक ऐसा कंपोनेंट, कार्बन डाइऑक्साइड एक ऐसा कंपोनेंट है जो ग्लोबल वार्मिंग को बहुत ज़्यादा बढ़ा रही है, तो उसको एब्जॉर्ब करने में कितना हेल्प करता है, उसको रिड्यूस करने में कितना हेल्प करता है, आप देख सकते हैं। एक फुली ग्रोन जो प्लांट्स होता है वो 150 केजी ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड एब्जॉर्ब कर सकता है। चलिए अब आगे बात करते हैं ट्रीज कैन मॉडरेट। देखिए एक्चुअली में क्या है कि ट्री जहाँ भी लगा होता है वहाँ पे जो बड़ी बिल्डिंग्स होती है, हेवी बिल्डिंग्स होती है, उनके टेम्परेचर को भी रिड्यूस करती है। घर में आप देखिएगा छत पे जो लोग रहते हैं तो उसके ऊपर में अगर प्लांट्स है तो वहाँ पे थोड़ा टेम्परेचर कम होता है। और हीट आइलैंड इफेक्ट किसको बोलते हैं, इसी को बोलते हैं, where heat radiated from concrete on building and roads makes these areas hotter than the surroundings countryside in a phenomena known as heat island effect. इसको आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसको अच्छे से समझ भी सकते हैं अपने हिसाब से। चलिए आगे बात करते हैं। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन क्या ऐड करती है, मतलब इसके बारे में और क्या बोलती है, ये थोड़ा सा जान लें। वो बोलती है कि वैसे सिटीज जहां पे अर्बन एरियाज में फॉरेस्ट डेवलप है वहां का इकोलॉजिकल बैलेंस और अर्बन डेवलपमेंट दोनों बैलेंस्ड है। जैसे कि रियो द जेनेरियो है, जोहान्सबर्ग है, ये सब जगह पे क्या है कि लार्ज अमाउंट्स में within the urban areas forest developed है, मगर इंडिया के मोस्ट ऑफ द सिटीज में क्या है, गार्डन्स है, पार्क है, मगर फॉरेस्ट नहीं है। तो इसको मेंटेन करने में ये मदद कर सकता है। चलिए अब coming to the last point, notes to note. ये पॉइंट आप नोट कर सकते हैं। India is endowed with rich biodiversity. आपको पता है कि इंडिया के पास बायोडाइवर्सिटी बहुत अच्छा है, मतलब रिच बायोडाइवर्सिटी है। पूरे वर्ल्ड के 35 ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स में से 4 हॉटस्पॉट इंडिया के पास है। कुछ दिन पहले ही मैंने वीडियोस में बताया था कि 4 हॉटस्पॉट्स कौन-कौन से हैं। उसके बाद कंटेनिंग सेवरल एंडेमिक स्पेसीज भी हैं। अब ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि India has 8% of world's biodiversity with only 2.5% of world's land mass. पूरे वर्ल्ड का कितना परसेंट है? 2.5% है, ऐसे 2.4% भी कहीं मिलेगा। पूरे वर्ल्ड का 2.4% या 2.5% लैंड इंडिया के पास है और पूरे इंडिया का 2.4% लैंड झारखंड के पास है। ये सीक्वेंस है, आप इसको याद कर सकते हैं इस हिसाब से। और उसमें से 8% वर्ल्ड बायोडाइवर्सिटी इंडिया के पास अकेले है। Also the fresh water availability in the second most populous country, first most populous country कौन है? चाइना। और सेकेंड मोस्ट पॉपुलस कंट्री में आता है कौन? इंडिया, जिसके पास पूरे वर्ल्ड का 4% पानी है, पॉपुलस कंट्रीज में अगर बात करें तो।
तो ये था पूरा इस स्कीम के बारे में। और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, even UPSC, JPSC, state PCS, bank, railway, और अगर आप एफओ की तैयारी कर रहे हैं तो मैं हर मंडे को एग्रीकल्चर से रिलेटेड करंट अफेयर्स लेकर आता हूँ, most important current affairs MCQ लेकर आता हूँ। और आप इसको देखिए, ये पिछले वीक का भी आपको मिल जाएगा मेरे चैनल पे, आप करंट अफेयर के प्ले लिस्ट में जाइएगा तो मिल जाएगा। और हर मंडे को लाता हूँ, ये कल भी रिलीज़ होगा, तो आप ज़रूर ज्वाइन करें और वीडियोस को देखें। और अगर आपको अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for today, bye bye.